नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Class 11 NCERT Polity की किताब चल रहा था। आज हम चैप्टर 7 शुरू करेंगे, Federalism. शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले दो पॉलिटिकल मैप्स देखिए। एक ये है इंडिया इन 1947। इस मैप में आप देख सकते हो दोस्तों, इंडिया को अलग-अलग प्रोविंसेस में डिवाइड किए थे ब्रिटिशर्स ने, बेसिकली उनका एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के लिए। आप देख ही सकते हो Mysore, Madras, Orissa, central India, Gujarat, Punjab, United Provinces, इस तरह। फिर देखिए 1947 के बाद जैसे हम इंडिपेंडेंट हुए, फिर हमारा रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स हुआ। बेसिकली हमारा जो एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के लिए हमने अलग-अलग रीजियंस को अलग-अलग स्टेट्स में बदल दिया, जैसे कि अभी 28 स्टेट्स है और 8 यूनियन टेरिटरीज है। वैसे जब हम इंडिपेंडेंट हुए थे, हमारे देश में करीब 565 रिकॉग्नाइज्ड प्रिंसली स्टेट्स भी थे। तो ये सारे स्टेट्स को मर्ज किया गया। इसके बाद कई बार हमारे स्टेट्स को रीऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है, जैसे कि अभी जितने स्टेट्स है वो सब कई सारे रीऑर्गेनाइजेशन के बाद ही बना है। कई बार स्टेट्स की बाउंड्री को चेंज किया गया, कई सारे स्टेट्स का नाम बदल दिया गया स्टेट वालों के इंटरेस्ट के हिसाब से, जैसे कि मद्रास स्टेट का नाम बदलकर तमिलनाडु किया गया, मैसूर स्टेट का नाम बदलकर कर्नाटका किया गया, है कि नहीं। तो पिछले 70 साल में हमारा पॉलिटिकल मैप में काफी सारे चेंजेस हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो बेसिकली ये दोनों जो मैप्स है हमें Federalism की एक कहानी बताते हैं। तो इस चैप्टर में हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करेंगे Federalism से रिगार्डिंग, जैसे कि Federalism मतलब क्या होता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में क्या-क्या फेडरल प्रोविजंस अवेलेबल है, सेंटर एंड स्टेट्स के बीच में जो रिलेशन है उसके ऊपर क्या-क्या इश्यूज होता है, और कुछ स्टेट्स को कुछ स्पेशल प्रोविजंस दिया हुआ है, ये भी देखेंगे। सो व्हाट इज Federalism, कुछ एग्जाम्पल्स के साथ डिस्कस करते हैं। यूएसएसआर या फिर सोवियत यूनियन के बारे में आपको पता होगा, one of the world's super powers थे। 1989 के बाद यूएसएसआर अलग-अलग इंडिपेंडेंट कंट्रीज में ब्रेकअप हुए थे। तो ऐसे ब्रेकअप होने का मेजर रीजंस क्या था? एक तो एक्सेसिव सेंट्रलाइजेशन था एंड कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पावर था। देखिए यूएसएसआर मतलब बहुत बड़ा एक एरिया था। अब यूएसएसआर के अंदर काफी सारे कंट्रीज थे जिनके कल्चर अलग थे, लैंग्वेज अलग थे, उन्हें ये सेंट्रलाइजेशन अच्छा नहीं लग रहा था। बेसिकली यूएसएसआर का जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो सारे कंट्रीज के ऊपर डोमिनेट करता था, जिनके अलग कल्चर है, अलग रिलीजियन है, अलग लैंग्वेज है। तो ऑब्वियस ही बात है, जब एक सिंगल कंट्री रहेंगे, एक सेंट्रल पावर का डोमिनेंस रहेगा बाकी सारे कंट्रीज के ऊपर, मतलब बाकी सारे रीजन्स के ऊपर। ये कुछ कंट्रीज को सही नहीं लग रहा था, ठीक है, तो इसलिए यूएसएसआर ब्रेकअप हुआ। तो इसके एग्जाम्पल्स है दोस्तों Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, Azerbaijan, Armenia, Belarus, Estonia, Georgia. तो इन सारे कंट्रीज के कल्चर, रिलीजियन, लैंग्वेज सब अलग थे, तो इन्हें एक सेंट्रलाइज्ड गवर्नेंस अच्छा नहीं लग रहा था।
इसके अलावा चेकोस्लोवाकिया, युगोस्लाविया, पाकिस्तान जैसे कंट्रीज में भी डिवीजन हुआ है इंडिपेंडेंस के बाद। मतलब वो कंट्री डिवाइड होके अलग-अलग इंडिपेंडेंट कंट्रीज बना है। पाकिस्तान और बांग्लादेश का डिवीजन के बारे में मालूम है आपको, 1971 में जो बांग्लादेश लिबरेशन वार हुआ था। चेकोस्लोवाकिया का डिवीजन हुआ था, युगोस्लाविया का डिवीजन होके अलग-अलग कंट्रीज बने थे। कनाडा में भी ऐसे एक डिवीजन होने वाला था। बेसिकली कनाडा में इंग्लिश स्पीकिंग रीजन्स भी है, फ्रेंच स्पीकिंग रीजन्स भी है, वो दोनों अलग-अलग कंट्रीज बनने वाला था, पर फॉर्चुनेटली वो हुआ नहीं। तो इसे अगर कंपेयर करोगे, इंडिपेंडेंस के बाद इंडिया में ऐसा किसी भी तरह का डिवीजन नहीं हुआ है दोस्तों। 1947 में इंडिया पाकिस्तान का पार्टीशन तो हुआ था, ये बात आपको मालूम है। उसके बाद इंडिया में किसी भी तरह का डिवीजन नहीं हुआ है। ये हमारे लिए एक अचीवमेंट है। ये अचीवमेंट हम इसलिए अचीव कर पाया क्योंकि हमारा फेडरल स्ट्रक्चर की वजह से, कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा हम एक federal structure of governance adopt किया है। तो एक फेडरल स्ट्रक्चर में एक सेंट्रल गवर्नमेंट है, बाकी स्टेट गवर्नमेंट्स है। स्टेट गवर्नमेंट्स को अपना ऑटोनॉमी दिया हुआ है और सेंटर और स्टेट्स के बीच में जो रिलेशंस है उसे हम मेंटेन करते हैं। कभी-कभी प्रॉब्लम्स होते हैं वो अलग बात है, फिर भी अगर आप देखोगे हमारा जो फेडरल स्ट्रक्चर है वो सक्सेसफुल रहा है। वैसे जितने कंट्रीज का एग्जाम्पल मैंने आपको इधर बताया, यूएसएसआर, कनाडा, चेकोस्लोवाकिया, युगोस्लाविया, ये सारे फेडरेशंस थे, वो भी फेडरल सिस्टम अडोप्ट किए थे, फिर भी उधर डिविजन्स हुआ। तो फेडरल सिस्टम अडोप्ट करने से नहीं, नेचर ऑफ फेडरल सिस्टम क्या है, प्रैक्टिस ऑफ Federalism क्या है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा आपका फेडरल सिस्टम कितना सक्सेसफुल होगा या नहीं। Now India is a land of continental proportions and immense diversities. देखिए इंडिया में डाइवर्सिटी बहुत है दोस्तों। अगर आप नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया से कंपेयर करोगे, वेस्ट इंडिया और ईस्ट इंडिया से कंपेयर करोगे, काफी सारे डिफरेंसेस आपको देखने को मिलेगा। 20 मेजर लैंग्वेजेस है दोस्तों इंडिया में and several hundreds of minor languages भी है। सेवरल मेजर रिलीजियंस है, सेवरल मिलियन इंडिजीनियस पीपल्स है जो different parts of the country में रह रहा है। इन सबके बावजूद हम एक कॉमन लैंडमार्क शेयर करते हैं। हमारी जो हिस्ट्री है वो भी कॉमन रहा है। ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट इंडिपेंडेंस के लिए हम सब एक साथ होकर एज ए कंट्री फाइट किए थे। हमारे जो नेशनल लीडर्स थे वो भी इंडिया को एज ए कंट्री विजुअलाइज किए थे, जहां पे यूनिटी इन डाइवर्सिटी है। समटाइम्स यूनिटी इन डाइवर्सिटी को यूनिटी विथ डाइवर्सिटी भी बोलते हैं। वैसे Federalism का कोई फिक्स्ड प्रिंसिपल्स नहीं है। डिफरेंट सिचुएशंस के हिसाब से different type of government different countries में इवॉल्व हुआ है। फॉर एग्जाम्पल अमेरिकन Federalism ये जर्मन और इंडियन Federalism से अलग है। But there are also a few key ideas and concepts associated with Federalism. फिर भी Federalism का कुछ की आइडियाज एंड कॉन्सेप्ट्स हैं जो सारे कंट्रीज के लिए कॉमन है। तो वो कौन-कौन से की आइडियाज एंड कॉन्सेप्ट्स है वो चेक करते हैं। Essentially, Federalism is an institutional mechanism to accommodate two set of polities, one at the regional level and other at the national level. तो टू सेट ऑफ पॉलिटीज रहता है Federalism में, एक नेशनल लेवल में बेसिकली जो सेंट्रल गवर्नमेंट हम बोलते हैं, और एक रीजन लेवल में जिसे हम स्टेट गवर्नमेंट बोलते हैं, और दोनों गवर्नमेंट को ऑटोनॉमी दी जाती है। ठीक है, कुछ फेडरल कंट्रीज में आपको यह भी देखने को मिलेगा सिस्टम ऑफ ड्यूअल सिटीजनशिप भी है, पर इंडिया में सिंगल सिटीजनशिप है। जैसे कि मैं केरला का हूं, अब मेरे पास इंडियन सिटीजनशिप है, केरला का सिटीजनशिप नहीं है। पर अगर आप यूएसए में जाओगे, यूएसए में जो 50 स्टेट्स है, वो 50 स्टेट्स में जो लोग हैं उनके पास स्टेट सिटीजनशिप भी है और अमेरिकन सिटीजनशिप भी है। इंडिया में भले मैं केरलाइट हूं या फिर कोई गुजराती है, कोई मराठी है, पर उनके पास एक ही सिटीजनशिप है, वो है इंडियन सिटीजनशिप। अगर आप लोगों की बात करें, उनके पास two sets of identities and loyalties होगा। मतलब एक तो वो स्टेट से बिलोंग करते हैं और वो इंडिया से भी बिलोंग करते हैं। बेसिकली अगर एक गुजराती है या फिर झारखंडी है, वो गुजराती और झारखंडी तो है, एट द सेम टाइम वो इंडियंस भी है। And each level of polity has distinct powers and responsibilities and has a separate system of government. है कि नहीं? ईच लेवल के पास, मतलब स्टेट के पास भी, सेंटर के पास भी डिस्टिंक्ट पावर्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। जैसे कि यूनियन के पास कुछ पावर्स है, वो सब हमने पहले डिस्कस किए थे, और स्टेट के पास भी कुछ पावर्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। उनके सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट भी अलग है। सेंट्रल गवर्नमेंट में पार्लियामेंट, पार्लियामेंट है, उधर एमपी है, और हर एक स्टेट गवर्नमेंट में एमएलए है। और ये जो ड्यूअल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है, basically central and state government, ये हमेशा एक रिटन कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा रहेगा। अगर इंडिया में तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा रहेगा, अमेरिका में तो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा रहेगा। और ये कॉन्स्टिट्यूशन को हमेशा सुप्रीम माना जाता है। और it is also the source of power of both sets of government. देखिए, state government and central government को जो पावर्स दिया हुआ है वो कहां से डिराइव किया है? कॉन्स्टिट्यूशन से डिराइव किया है। तो ये सारे कंट्रीज में ऐसे ही रहते हैं। And certain subjects which concern the nation as a whole, for example defence और currency, are the responsibility of the union और सेंट्रल गवर्नमेंट। देखिए, मैंने आपको union list, state list, concurrent list, ये सब के बारे में बताया था। सारे फेडरल कंट्रीज में कुछ पावर्स को जो पूरे नेशन को कंसर्न करते हैं वो यूनियन गवर्नमेंट को दिया जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल डिफेंस हो गया, करेंसी हो गया, टेलीकॉम हो गया, फॉरेन अफेयर्स हो गया, वो सब सेंट्रल गवर्नमेंट का सब्जेक्ट रहता है। रीजनल और local matters are the responsibility of regional और स्टेट गवर्नमेंट। ठीक है, जो रीजनल मैटर्स है जैसे कि लॉ एंड ऑर्डर हो गया, हर स्टेट में अपना पुलिस फोर्स है, तो ये सब क्या है, रीजनल मैटर्स है, ये रीजनल और स्टेट गवर्नमेंट्स को दिए जाते हैं। नाउ ये ड्यूअल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट में सेंटर एंड स्टेट्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स होने का चांसेस है। ठीक है, तो अगर इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट्स होगा तो इन्हें सोल्व कौन करेंगे? उसके लिए एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी होगा, जैसे कि हमारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है, अमेरिका में भी है फेडरल कोर्ट, है कि नहीं। तो बेसिकली स्टेट्स एंड सेंटर के बीच में जब भी कॉन्फ्लिक्ट्स होता है उसे सॉल्व करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी इंडिपेंडेंट जुडिशरी का होगा। And the judiciary has the powers to resolve disputes between the central government and the states on legal matters about the division of power. देखिए डिवीजन ऑफ पावर से रिगार्डिंग अगर कोई डिस्प्यूट होता है सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में तो ये जुडिशरी सॉल्व करते हैं। पिछले चैप्टर जुडिशरी से रिगार्डिंग था, उसमें मैंने सुप्रीम कोर्ट का ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन के बारे में आपको बताया था। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन क्या है? अगर स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में कुछ इश्यूज होता है या फिर स्टेट और दूसरे स्टेट के बीच में कुछ इश्यूज होता है, उसे सोल्व करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी या फिर सोल्व करने का जो अथॉरिटी है वो सुप्रीम कोर्ट के पास है, उसे ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन बोलते हैं। तो ये सारे कुछ कॉमन कॉन्सेप्ट्स एंड आइडियाज है जो आपको दुनिया भर के कंट्रीज में देखने को मिलेगा, पर इससे हर फेडरेशन एक जैसा काम करते हैं ये आप बोल नहीं सकते। Real politics, culture, ideology, history, ये सब डिटरमाइन करेगा कि एक फेडरेशन किस तरह से काम करेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको युगोस्लाविया, चेकोस्लोवाकिया, पाकिस्तान जैसे कंट्रीज का एग्जाम्पल दिया था। ये सारे फेडरेशन थे, पर वो फेडरेशन सक्सेसफुल नहीं रहा। ये सारे कॉमन कॉन्सेप्ट्स एंड आइडियाज होने के बावजूद वो कंट्रीज डिवाइड हुए अलग-अलग कंट्रीज में। अब पाकिस्तान और बांग्लादेश का एग्जाम्पल ले लीजिए। बांग्लादेश पहले ईस्ट पाकिस्तान था, ये बात आपको पता है। अब वेस्ट पाकिस्तान वाले जो अथॉरिटीज थे वो ईस्ट पाकिस्तान से अत्याचार करते थे, जो ईस्ट पाकिस्तान के लोगों को बिल्कुल सही नहीं लग रहा था। इस वजह से ईस्ट पाकिस्तान अलग होना चाहते थे वेस्ट पाकिस्तान से। तो बेसिकली एक फेडरेशन में central government and state governments या रीजनल गवर्नमेंट्स के बीच में एक म्यूचुअल ट्रस्ट होना चाहिए, कोऑपरेशन होना चाहिए, म्यूचुअल रिस्पेक्ट एंड रेस्ट्रेंट होना चाहिए, तब जाके वो फेडरेशन स्मूथली काम करेंगे। पाकिस्तान जिस तरह ईस्ट पाकिस्तान के साथ किया उस तरह करेगा तो कोई भी फेडरेशन वो सस्टेन नहीं हो पाएगा। और इसमें पॉलिटिकल पार्टीज का भी रोल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये पॉलिटिकल पार्टीज ही आखिर में जाकर गवर्नमेंट बनाएगा ना, गवर्नमेंट में बैठ के उन्हीं को सारे स्टेट्स को एक साथ लेके चलना है। Now if any single unit or state or linguistic group or ideology comes to dominate the entire federation, it could generate a deep resentment among people or its units not sharing the dominant voice. इसका मतलब क्या है? देखिए, एक फेडरेशन में अलग-अलग स्टेट्स रहते हैं और अलग-अलग स्टेट्स अलग-अलग रीजन से बिलोंग करते होंगे। अब कोई एक पर्टिकुलर रीजन के स्टेट्स बाकी सारे रीजन को डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे तो ऑब्वियसली जिसके ऊपर वो डोमिनेशन हो रहा होगा उनको वो अच्छा नहीं लगेगा। फॉर एग्जाम्पल, हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाने का एक डिबेट चल रहा था हमारे पार्लियामेंट में, काफी सालों से चल रहा है। हिंदी अभी के लिए एक ऑफिशियल लैंग्वेज है, हमारा नेशनल लैंग्वेज नहीं है। अब आपको पता है दोस्तों, हिंदी जो है इंडिया में केवल नॉर्थ इंडिया में पॉपुलर है। अगर आप नॉर्थ ईस्ट में जाओ, साउथ इंडिया में आओ, तो इधर हिंदी इतना पॉपुलर नहीं है, उधर जो रीजनल लैंग्वेजेस है वही पॉपुलर है।
तो अगर सारे हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स मिलकर हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाएंगे तो ऑब्वियस ही बात है जो साउथ इंडियन स्टेट्स है और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है जहां हिंदी इतना पॉपुलर नहीं है, जहां मैक्सिमम लोगों को हिंदी आता तक नहीं है, तो उनको ये लगेगा उनके साथ गलत हो रहा है। तो इस तरह अगर एक पर्टिकुलर रीजन के लोग दूसरे रीजन को डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे तो प्रॉब्लम्स हो सकता है। कई सारे एग्जाम्पल्स है दोस्तों कई सारे कंट्रीज में जब एक फेडरेशन टूटा है ऐसे ही इंस्टेंसेस में, मतलब एक पर्टिकुलर रीजन बाकी सारे रीजन्स को डोमिनेट करने की कोशिश करते हैं। अब इधर मैंने केवल लैंग्वेज का एग्जाम्पल दिया, केवल लैंग्वेज से नहीं, कल्चर, रिलीजियन, एथनिसिटी, रिलीजियन, इससे भी हो सकता है प्रॉब्लम। मैंने आपको शायद क्लास 10 की NCERT Polity में श्रीलंका का एक एग्जाम्पल दिया था। श्रीलंका में सिविल वार क्यों हुआ था? क्योंकि इंडिपेंडेंस के बाद श्रीलंकन गवर्नमेंट में मैक्सिमम लोग सिंहलीज लोग थे। वो लोग मैक्सिमम जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, गवर्नमेंट पोस्ट है, वो सब सिंहलीज पीपल को दे रहे थे। श्रीलंकन जो तमिल से उनके साथ गलत हो रहा था। फिर मैंने आपको यूरोप में कुछ कंट्रीज का एग्जाम्पल दिया था। यूरोप में ऐसे कुछ कंट्रीज थे जहां पे कुछ पर्टिकुलर कम्युनिटी के साथ इस तरह गलत हो रहा था, है कि नहीं? तो इस तरह होने से प्रॉब्लम क्या होगा, जिनके साथ गलत होता है वो एक सेपरेट कंट्री का डिमांड करेंगे। तो एक फेडरल सिस्टम में ये सब देखना पड़ता है। ऐसा कोई भी डिसीजन सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से नहीं होना चाहिए ताकि कोई रीजनल गवर्नमेंट्स का सेंटिमेंट्स को हर्ट करे। तो बेसिकली एक बैलेंस मेंटेन करना होगा सब चीज में। अब दोस्तों इधर Federalism in West Indies के बारे में लिखा हुआ है। आपने वेस्ट इंडीज क्रिकेट टीम के बारे में सुना होगा, पर क्या वेस्ट इंडीज एक कंट्री है क्या? नहीं है दोस्तों। West Indies basically North American continent and South American continent के बीच में जो कैरेबियन सी है उधर के आइलैंड कंट्रीज का नाम है। उन सारे आइलैंड कंट्रीज को कलेक्टिवली वेस्ट इंडीज बोलते हैं। उसमें कई सारे कंट्रीज है, जैसे कि जमैका हो गया, ट्रिनिडाड एंड टोबागो हो गया, ठीक है, ये सारे एग्जाम्पल्स है, बारबाडोस हो गया। इंडिया जैसा वेस्ट इंडीज को भी ब्रिटिशर्स ने कॉलोनाइज किया था। 1958 में federation of West Indies establish हुआ था, ठीक है, फेडरेशन ऑफ वेस्ट इंडीज। पर ये फेडरेशन सक्सेसफुल नहीं रहा दोस्तों। एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट काफी वीक था और सारे आइलैंड स्टेट्स की इकोनॉमी इंडिपेंडेंट था। ये सारे फीचर्स की वजह से और पॉलिटिकल कंपटीशन की वजह से फेडरेशन 1962 में डिसॉल्व हुआ, ठीक है। बाद में 11 साल बाद 1973 में ट्रीटी ऑफ शिगोरामा साइन हुआ and the independent islands established joint authorities in the form of a common legislature, Supreme Court and a common currency. ठीक है, तो सारे कंट्रीज मिलकर एक जॉइंट अथॉरिटी फॉर्म किया और सारे कंट्रीज के लिए कॉमन लेजिस्लेचर होगा, कॉमन सुप्रीम कोर्ट होगा एंड कॉमन करेंसी होगा, होगा। और एक हद तक एक कॉमन मार्केट भी एस्टैब्लिश किया दोस्तों, नोन एज कैरेबियन कम्युनिटी।
The Caribbean community has even a common executive and the heads of governments of member countries are members of the executive. तो सारे जो कैरिबियन कम्युनिटी है दोस्तों, इनका एक कॉमन एग्जीक्यूटिव है और ये एग्जीक्यूटिव में कौन मेंबर्स है? जितने कैरिबियन कंट्रीज है ना, उनके जो हेड्स ऑफ द गवर्नमेंट्स है वो इस कॉमन एग्जीक्यूटिव के मेंबर्स है। Thus the units could neither live together as one country nor than के nor can they live separately. मतलब ये सारे जो कैरिबियन कंट्रीज है वो एक साथ आज से सिंगल कंट्री तो रह नहीं पाए, फिर भी वो सेपरेट भी नहीं है क्योंकि थ्रू कैरिबियन कम्युनिटी वो एक साथ भी है। फाइनली Federalism in Nigeria. देखिए, एक फेडरेशन में अगर अलग-अलग रीजन्स एंड कम्युनिटीज एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट नहीं करोगे तो वो फेडरल अरेंजमेंट सक्सेसफुल नहीं होगा। इसके लिए सबसे अच्छा एग्जाम्पल है Nigeria का। 1914 तक नॉर्थन एंड सदर्न Nigeria दो सेपरेट ब्रिटिश कॉलोनीज थे। फिर इबादन कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्फ्रेंस जब 1950 में हुआ तो नाइजीरियन लीडर्स ने डिसाइड किया एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए। वैसे Nigeria में तीन मेजर एथनिक ग्रुप्स है, योरूबा, इबो एंड हौसा फुलानी, जो basically western region, eastern region and northern region को कंट्रोल करते थे। अब ये जो तीनों एथनिक ग्रुप्स है दोस्तों, ये एक दूसरे के ऊपर डोमिनेट करने का, इन्फ्लुएंस करने का कोशिश करता था। इसी वजह से काफी सारे कॉन्फ्लिक्ट भी हुआ था Nigeria में। तो ये कॉन्फ्लिक्ट्स की वजह से उधर मिलिट्री रूल आया। फिर 1960 में कॉन्स्टिट्यूशन बना, उसमें ऐसा एक प्रोविजन बनाया, फेडरल एंड रीजनल गवर्नमेंट्स जो है जॉइंटली कंट्रोल करेंगे नाइजीरियन पुलिस को। फिर 1979 में मिलिट्री सुपरवाइज्ड एक कॉन्स्टिट्यूशन बना, उसमें यह बोला गया no state was allowed to have any civil police, किसी भी स्टेट को सिविल पुलिस रखने का परमिशन नहीं है। जो नाइजीरियन पुलिस होगा वो फेडरल गवर्नमेंट का या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट का कंट्रोल में रहेगा। तो ऐसे ही क्या वो चलता रहा है Nigeria में। फाइनली जाके 1999 में उधर डेमोक्रेसी रिस्टोर हुआ। पर देखिए दोस्तों, ये जो योरूबा, इबो, हौसा फुलानी, ये सारे एथनिक ग्रुप्स के बीच में जो डिफरेंसेस है वो तो चलता ही रहा। सबसे मेन प्रॉब्लम यह है दोस्तों, Nigeria में ऑयल रिसोर्सेस बहुत है। अब ये ऑयल रिसोर्सेस की जो रेवेन्यू है उसे कौन कंट्रोल करेगा, उसी बारे में हमेशा कॉन्फ्लिक्ट चलता रहा। Local ethnic communities resist centralised control of oil resources. जितने लोकल एथनिक कम्युनिटीज है वो हमेशा रेसिस्ट करते हैं ऑयल रिसोर्सेस के ऊपर सेंट्रल का जो कंट्रोल है उसे। Thus, Nigeria is an example of overlap of religious, ethnic and economic differences among the units. ठीक है, वैसे बोलने में तो Nigeria एक फेडरेशन है, अच्छी बात है, पर उधर ये जो एथनिक ग्रुप्स के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट्स है, रिलीजियस एंड इकोनॉमिक डिफरेंसेस है, उस वजह से वो फेडरेशन एक सक्सेसफुल फेडरेशन नहीं बना है अभी तक।
अब ये मैप देखिए दोस्तों Nigeria का। Nigeria एक वेस्ट अफ्रीकन कंट्री है। Nigeria का जो वेस्टर्न पोर्शन है वो अटलांटिक ओशन से मिलता है। वैसे Nigeria में तीन मेजर एथनिक ग्रुप्स है, जैसे मैंने आपको बताया, Hausa, Yoruba and Igbo. Hausa northern side में है, योरूबा वेस्टर्न साइड में है एंड इग्बो जो है ईस्टर्न या फिर साउथ ईस्टर्न साइड आप बोल सकते हो। तो जैसे मैंने आपको बताया, Nigeria में सबसे बड़ा इशू तो ऑयल रिसोर्सेस को लेके है। देखिए, कोई भी फेडरल सिस्टम में आपने देखा होगा नेचुरल रिसोर्सेस वगैरह सेंट्रल गवर्नमेंट का या फिर फेडरल गवर्नमेंट का ओनरशिप में रहते हैं, पर ऑयल रिसोर्सेस से रेवेन्यू भी बहुत है, ठीक है। इसलिए जो रीजनल गवर्नमेंट्स है, बेसिकली जो रीजनल ग्रुप्स है, वो ऑयल रिसोर्सेस का ओनरशिप क्लेम करते हैं। इसी बात को लेके Nigeria में कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं। अब ऑयल दुनिया भर में एक बहुत बड़ा इशू है दोस्तों, क्योंकि ऑयल से रेवेन्यू बहुत ज्यादा आता है, है कि नहीं। साथ साथ में Nigeria में ऑयल थेफ्ट भी होता है दोस्तों, ऑयल की चोरी होता है। रिसेंटली एक रिपोर्ट आया था, Nigeria में एक साल में करीब 73 मिलियन बैरल्स ऑफ ऑयल का चोरी होता है करके। तो दोस्तों that's it, अभी के लिए इस वीडियो को मैं फिनिश कर रहा हूं। तो हमने क्या-क्या डिस्कस किया बेसिकली, एक तो हमने Federalism के बारे में देखा, यूएसएसआर, चेकोस्लोवाकिया, युगोस्लाविया, पाकिस्तान जैसे कंट्रीज में फेडरल सिस्टम अडॉप्ट होने के बावजूद किस तरह कंट्रीज को डिवाइड होना पड़ा कई सारे रीजंस की वजह से, वो देखा हमने। फिर हमने ये देखा कि देखिए Federalism जो है अलग-अलग कंट्रीज में अलग-अलग तरीके से हो सकता है, ठीक है, पर सबके बीच में कुछ कॉमन आइडियाज एंड कॉन्सेप्ट्स है, मतलब सारे फेडरल सिस्टम में आपको ये सारे आइडियाज एंड कॉन्सेप्ट्स देखने को मिलेगा, वो हमने चेक किया। फिर हमने basically Federalism in West Indies and Federalism in Nigeria के बारे में देखा, ठीक है। तो अगले वीडियो में हम Federalism in the Indian Constitution से शुरू करेंगे, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, ज्यादातर लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.